मोदी योगी जी आज तुम दोनों यहाँ कैसे आ गए? अरे वो भी मेरे ऑटो रिक्शा में बैठ गए हो। अरे कुछ तो गड़बड़ है, वरना तुम दोनों को तो पहली बार देख रहा हूँ मैं यहाँ देश में घूमते हुए। तुम तो भैया विदेश में ही घूमते रहते हो। अरे मोदी जी तुम तो मशहूर हो विदेश में घूमने के लिए, और योगी जी तुम्हारा तो सुना है कि तुम थाईलैंड बड़े आते जाते हो भैया चुपके चुपके। अरे अखिलेश जी तुम कैसी बातें कर रहे हो? अरे काम की बातें करो यार। अरे ये बताओ तुम्हारा ये धंधा कैसा चल रहा है भैया? तुम बड़े धंधे बदल रहे हो, कभी कोई सा धंधा शुरू कर देते हो, कभी कोई सा। अरे मोदी जी दिन का ढाई तीन हजार का धंधा हो ही जाता है। अरे दस रुपये बीस रुपये तीस रुपये सवारी से भैया जब काम करते हैं तो दिन में आराम से इतना काम निकल जाता है। मोदी जी बड़ा मजा आ रहा है हमें तो। अरे सुन रहे हो योगी जी, अखिलेश दिन का कितना कमा रहे हैं। अब अगर महीने का औसत लगाओ तो देखो इनकी हमारी तनख्वाह से भी ज़्यादा हो जाती है। अरे योगी जी कुछ तुम भी सोच लो भैया, तुम खुद कुछ नहीं कर रहे हो, मेरी तरह फेंका फांके में लगे रहते हो तुम भी। अरे मोदी जी अब तुम्हारे नक्शे कदम पर नहीं चलेंगे तो किसके नक्शे कदम पर चलेंगे, अखिलेश के? अरे मोदी जी हमसे नहीं होता ये धंधा वंदा। अरे हम तो मोदी जी एसी में बैठने वाले बंदे हैं, हमसे नहीं होगा ये काम, अखिलेश ही ठीक है। अरे मोदी जी अभी तुमने देखा नहीं, हम बहुत काम करते हैं, यूपी में हमने बेरोजगारी ख़त्म कर दी, सिर्फ दो परसेंट बेरोजगारी बची है। अरे अखिलेश बाबू ये किसके हल बैल उठा लाए? अरे भैया ये तो अच्छा काम कर रहे हो तुम भैया, खुद ही मेहनत करके। अरे कितना पैसा ले रहे हो एक बीघे का? अरे भैया हमें भी बता दो, हमारे खेत में भी थोड़ा सा काम है, उसको कराना अखिलेश। अरे ये कैसी बेकार की बातें कर रहे हो तुम योगी बाबा। अरे ये मेरे खुद के हल बैल हैं भैया, मैंने अपना ट्रैक्टर बेच दिया क्योंकि ये मोदी जी की कृपा से डीजल इतना महंगा हो गया कि हमसे वो ट्रैक्टर चल ही नहीं रहा। और दूसरी बात यह है, ये मैं अपने काम के लिए लिया हूँ, ये मेरा खेत है, मुझे किसी दूसरे खेत में काम करने की ज़रूरत नहीं है। आए समझ में? योगी बाबा किसी और को देखो, मेरे से नहीं होती ऐसी मजदूरी। मैं अपने खेत में आप मेहनत करता हूँ, किसी दूसरे के खेत में नहीं। अरे ओम फो अखिलेश, ये तुम कैसी बातें कर रहे हो? अरे मैंने कहाँ महंगा कर दिया पेट्रोल डीजल? अरे मैंने सबको रोजगार भी तो दे दिया, मैंने किसी को बेरोजगार नहीं छोड़ा। पूछो योगी से, इनके यूपी में कितने बेरोजगार हैं, सबको रोजगार दे दिया। और भैया जिनको नहीं मिला है अब उन सबको अग्निपथ में भर्ती कर दिया जाएगा, सबको फौजी बना दिया जाएगा। आई समझ में तुम्हारे अखिलेश, तुम्हारे कुछ भेजे में बैठती नहीं है बात। अरे मोदी जी अब तो ये फेंकना छोड़ दीजिए, मुझे सब पता है, मैं भी यूपी में ही रहता हूँ, अमेरिका में नहीं। अरे मोदी जी ये ट्रैक्टर वाला काम मोटरसाइकिल से कर रहे हो, और मोटरसाइकिल भी वो है पिचासी मॉडल। अरे इतनी कबाड़ा मोटरसाइकिल तो हमारे दादा के पास भी नहीं रही, मोदी जी कहाँ से उठा लाए ये कबाड़ा? अरे मोदी जी एक ट्रैक्टर ले लीजिए अच्छा सा, और ये योगी को भी यहाँ हमारे बराबर बिठा रही है, इनको तो भैया अपने पीछे बिठाया हुआ है, और इतनी तगड़ी गर्मी में इतना तगड़ा काम हमसे नहीं होगा मोदी जी। अरे अखिलेश ये तुम कैसी बातें कर रहे हो? अरे ये मोदी की मोटरसाइकिल है भैया, मोदी की मोटरसाइकिल ट्रैक्टर से कम नहीं है। अरे इस मोटरसाइकिल के आगे तो अच्छे अच्छे बुलडोजर फेल हैं, तुम कैसी बातें कर रहे हो? और भैया गर्मी वर्मी कुछ नहीं है, अभी तो तुम कह रहे थे कि भैया मैं तो मेहनत करके कमाता हूँ, अब तुमसे इतनी भी मेहनत नहीं हो रही।
अरे योगी जी अब इतना भी ना फेंको कि फेंकते फेंकते मुझसे भी तेज फेंकने लग जाओ कि भैया कहीं अखिलेश बाबू इतनी बातें सुन सुन के बेहोश ना हो जाए। अरे ठीक है भैया, सिफारिश तक कर देते। अरे तुम तो लंबी लंबी फेंकने लगे योगी जी, मुझे खतरा लग रहा है तुम मुझसे भी तेज फेंकने जा रहे हो भैया। अरे ठीक है, मोटरसाइकिल है हमारी, अभी तुम ऐसा गौर कह देते कि भैया ये तो बगैर तेल के और चलती है, फिर तो अखिलेश बाबू यहाँ बेहोश ही हो जाते। अरे योगी जी थोड़ा सा ठंडे दिमाग से काम लिया करो, अगर इतनी तेज चलती है तो भैया बुलडोजर की जगह इसे इस्तेमाल करने लग जाओ। अरे मोदी योगी जी तुम कहाँ बैठ गए? अरे यार नीचे उतरो, अरे हमें कोई काम वाम करने दो। अरे तुम बैठे भी कहाँ हो बताओ, ट्रैक्टर के बोनट पे। अरे मेरे इधर उधर बैठते फिर भी ठीक था, अब बताओ यहाँ से अगर मोदी योगी जी नीचे गिर गए तो भैया माथा ही फूटेगा। और मेरे पास इतना टाइम नहीं है ना मेरे पास इतना पैसा है कि तुमको अस्पताल ले जाता फिरूं। अरे इस समय आप ही पैसों की किल्लत चल रही है। अरे वाह अखिलेश, अरे तुम्हारे पास भी पैसों की किल्लत। अरे तुमने पाँच साल तो इस यूपी की जनता को लूटा है और तुम्हारे पास पैसों की किल्लत। अरे भैया ये बात हमारे कुछ हजम नहीं हुई। अरे कुछ और लंबा सा फेंकते तो बात भी ठीक थी। बताओ पैसों की किल्लत वो भी तुम्हारे पास, ये बात कुछ जमी नहीं। क्यों मोदी जी, सही कहा ना? अरे योगी बाबा मोदी से क्या पूछ रहे हो, अरे हम ही दे देते हैं इसका जवाब। अरे जितना तुमने इस यूपी को लूटा है इतना किसी ने नहीं लूटा। अरे हमने तो विकास किया था, विकास। तुमने क्या किया है? तुमने तो बेरोजगारी दी है, बेरोजगारी। अरे जैसे मोदी ने देश को लूटा ऐसे तुमने यूपी को लूटा। अरे वाह अखिलेश, तुम तो बड़ी लंबी लंबी बातें करने लगे। अरे हमने जनता को लूटा है, अरे हमने जनता की सेवा की है, जनता को रोजगार दिया है, पेट्रोल डीजल हमने सस्ता किया है और इस ट्रैक्टर में हम इसलिए बैठे हैं, अरे योगी को लखनऊ छोड़ना है और हमको तुम दिल्ली पहुंचाओगे इसी ट्रैक्टर से। अरे आते जाइए, पीते जाइए भैया, ठंडा ठंडा जूस अखिलेश के ठेले पे मिलेगा। आते जाइए भैया, एक बार पियोगे बार बार आओगे। अरे मोदी योगी जी, अरे तुम भी पी लीजिए भैया, कहाँ जा रहे हो इतनी जल्दी में? अरे अखिलेश जरा हमें भी पिलाओ अपना ठंडा ठंडा गन्ने का जूस, एक गिलास भैया योगी के लिए, एक गिलास मुझे दे दो। और भैया कितने का गिलास दे रहे हो? हमने सुना है कि पाँच रुपये गिलास दे रहे हो। अरे इतना महंगा कौन पिलाता है भैया, और सस्ता करो। अरे मोदी चाचा ये कैसी बातें कर रहे हो, अरे पाँच रुपये का महंगा गिलास होता है कहीं? अरे मैं नहीं दे रहा पाँच रुपये का, मैं भैया दस के तीन पिला रहा हूँ, वो भी गरीबों के लिए। और तुम्हारे लिए तो बीस का एक मिलेगा, पीना हो तो पियो, कहीं और देखो कहीं सस्ता अगर तुमको मिल रहा हो तो। आया समझ में बात? अरे अखिलेश बाबू कोई बात नहीं है, अरे मोदी जी के लिए पिला दीजिए इतना सस्ता, कोई दिक्कत नहीं है। अरे मोदी जी तो फकीर आदमी है भैया, ये तो झोला उठा के कहीं भी जा सकते हैं। अरे ऐसे फकीरों की मदद करनी चाहिए। अरे बात को समझो तुम अखिलेश। अरे कोई नहीं, और भैया मैं दे दूंगा तेरे लिए पैसे, अगर तेरे ज़्यादा पैसे हो जाते हैं मोदी जी के लिए पिलाओ ठंडा ठंडा गन्ने का जूस। अरे योगी बाबा ये तुम कैसी बातें कर रहे हो? अरे मोदी जी फकीर आदमी है। अरे भैया इसने पूरे देश को फकीर कर दिया, इसने गरीबों को गरीब नहीं छोड़ा और अमीरों को अमीर नहीं छोड़ा।